भगवत गीता का, अपनी रामायण का, अपनी संस्कृत भाषा के ग्रंथों का, अपनी हिंदी भाषा के ग्रंथों का ही प्रचार प्रसार करें। अब ऐसी कौन सी ऐसी आवश्यकता पड़ गई है कि यहाँ पर बाइबल को फ्री में लोग बांट रहे हैं? क्यों?
गलत है एकदम, नहीं होना चाहिए। भाई भारत एक लोकतांत्रिक देश है, सब अपनी बात कहने का हक है, ठीक है। आप भी अपना प्रचार कर रहे हैं, ये भी अपना प्रचार कर रहे हैं, जो जो सोचता है वो प्रचार कर रहा है, इसमें क्या दिक्कत है?
अच्छा हम चाहेंगे कि, कि कोई व्यक्ति आए किराएदार बनकर आए और यहाँ पे पूरा कब्जा कर ले। तो हमारा ये तो उद्देश्य नहीं है। तो संस्कृति तो मूल हमारी भारत की है। तो वो जो वेद की संस्कृति है उसका प्रचार प्रसार होना चाहिए।
मोदी जी का स्टॉल लगा हुआ है, मोदी जी के साथ लोग गीता दे के फ़ोटो खिंचवा रहे हैं। तो ये सब चीज़ें जो है इस तरह का जो है और इस तरह की एनार्की मेले में मैं तो काफ़ी दिन से स्टॉल लगा रहा हूँ, मैंने कभी नहीं देखी।
नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। आज हम विश्व पुस्तक मेला प्रगति मैदान में मौजूद हैं। यहाँ हर हॉल के सामने और एंट्रेंस गेट पर भी आप देखेंगे कि नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री हैं, जो कि उनका एक ये स्टैंडी लगा हुआ है। वो सबको गीता, भगवत गीता यहाँ पर लोगों को बांट रहे हैं, लोग उनके साथ तस्वीरें खिंचवा रहे हैं। लेकिन इसी पुस्तक मेला में कल बुधवार को जब एक स्टॉल बाइबल लोगों को दे रहा था, बांट रहा था, तो वहाँ पर कुछ 30-40 लोग आ गए, उन पर हमला कर दिया गया और उनसे कहा गया कि ये लोग कन्वर्जन कर रहे हैं ज़बरदस्ती, और जय श्री राम के नारे लगाए गए, हर हर महादेव के नारे वहाँ पर लगाए गए। हमने उन लोगों से बात करने की कोशिश की और भी अन्य रिलीजियस स्टॉल्स पर भी जाने की कोशिश की है कि जो बता सकें कि क्या ये घटना सही है और जो धर्म का प्रचार जो कि कई सालों से हर तरह का धर्म यहाँ पर प्रचारित या प्रसारित किया जाता रहा है विश्व पुस्तक मेला में, तो इस तरह की घटना अगर जब होती है तो ये कितनी सही है।
कल जो है 12 बजे जो है करीब चालीस पचास लोग आए और वो जो एक बाइबिल बांट रहे हैं, फ्री बाइबिल बांट रहे हैं, उनके स्टॉल पे उन्होंने कहा कि ये जो है विदेशी धर्म यहाँ नहीं चलेगा और जो है वो ना वह उत्तेजक नारे लगाए और तोड़ फोड़ करने की कोशिश भी की। लेकिन वहाँ पे कोई अथॉरिटी नहीं थी, कोई पुलिस वाला नहीं था और दो गार्ड बहुत बाद में आए और उसके बाद जो है काफ़ी शोर वोर हुआ, काफ़ी देर तक वो लोग नारा लगाते रहे, दोनों इधर के रास्ते को उन्होंने बंद कर दिया हमने और कोई अथॉरिटी नहीं, दो गार्ड। जब वो सब जब हो गया, चले गए, उसके बाद पुलिस आती है। तो मैंने उनसे पूछा कि ऐसा अगर ये है तो तो और भी हमारे स्टॉल के सामने एक स्टॉल लगा हुआ है, हिंदू हिंदू धर्म का है, इस्लाम का है। एक्चुअली में किसी भी धर्म का प्रचार करना गलत है बुक फेयर में, लेकिन आप अगर सारे लोगों को परमिशन दे रहे हैं तो अगर बाइबिल बांट रहे हैं तो उसमें क्या है। आज मैंने सुना है उनको नोटिस दे दी गई है कि आप जो है किस तरह यहाँ पे लगाए हैं, आपका एनजीओ, आपका कोई प्रकाशन नहीं है, वो बता रहे थे वो लोग। तो मुझे लगता है ये भी गलत है क्योंकि ढेरों लोग इस तरह लगा रहे हैं। जिस तरह से जो है कोई यहाँ पे वो नहीं है, आप किसी तरह से मोदी जी का स्टॉल लगा हुआ है, मोदी जी के साथ लोग गीता दे के फ़ोटो खिंचवा रहे हैं। तो ये सब चीज़ें जो है इस तरह का जो है, और इस तरह की एनार्की मेले में मैं तो काफ़ी दिन से स्टॉल लगा रहा हूँ, मैंने कभी नहीं देखी।
कल हम तो यहाँ अपना काम में व्यस्त थे, अचानक एक शोर सुना और यही था कि यहाँ से जब आके देखा तो ये इनके जो कुछ प्रचार का लगा हुई थी चीज़ वो फाड़ी, किताब विताबें ली और कुछ जैसे हिंदू वादी अपने आप को जो बोलते हैं, उन्होंने नारे नूरे लगाने शुरू किए अपने और इनको बताया कि भाई ये मजदूरों को, गरीबों को बहका रहे हैं, फ्री बांट रहे हैं, क्यों बांट रहे हैं, और यहाँ यही सब बातें और उन्होंने हल्ला किया।
देखो, इस भारत की मूल संस्कृति क्या है? वैदिक संस्कृति है। तो हम चाहेंगे कि हमारी इस पूरी भारत संस्कृति में वैदिक संस्कृति का प्रचार प्रसार हो। अच्छा, हम चाहेंगे कि, कि कोई व्यक्ति आए, किराएदार बनकर आए और यहाँ पे पूरा कब्जा कर ले, तो हमारा ये तो उद्देश्य नहीं है। तो संस्कृति तो मूल हमारी भारत की है, तो वो जो वेद की संस्कृति है उसी का प्रचार प्रसार होना चाहिए। हम श्री राम हमारे पूर्वज थे, ये भारतवर्ष आर्यवर्त के नाम से प्रसिद्ध था। ये तो आज कुछ तथाकथित व्यक्ति आकर अपना एजेंडा बनाकर अपनी पुस्तक बैठ के धर्मांतर कर रहे हैं, तो कुछ लोग तो उसका विरोध करेंगे ना। नहीं, विरोध ऐसा भी विरोध नहीं किया कि झगड़ा हुआ, झगड़ा कोई नहीं हुआ। उन्होंने ये कहा है कि आप बाइबल ऐसे लोगों को फ्री नहीं बांटो, सिर्फ इसी बात को तो कहा। उन्होंने ये तो नहीं कहा, उन्होंने कहा कि आपके इसमें पुस्तक धर्म ग्रंथ में कुछ बातें गलत हैं तो उसको आप ठीक कर लो।
नहीं नहीं जो जो फ्री दे रहे हैं उनका मोटिव क्या है? प्रमोट करना आपने उसको। तो वो हमारे उसको बंद कर रहे हैं ना।
पूरे विश्व में बहुत सारे मत हैं और बहुत सारी विचारधाराएँ हैं। अब चूँकि हिंदुस्तान या भारत सामान्यतः हिंदुओं का देश है और हमारी सबसे प्राचीनतम पुस्तक के वेद हैं, तो जब हम यहाँ पर अपने वेद का, अपने महाभारत का, अपने भगवत गीता का, अपनी रामायण का, अपनी संस्कृत भाषा के ग्रंथों का, अपनी हिंदी भाषा के ग्रंथों का ही प्रचार प्रसार करें। अब ऐसी कौन सी ऐसी आवश्यकता पड़ गई है कि यहाँ पर बाइबल को फ्री में लोग बांट रहे हैं? क्यों? सीधा सीधा है कि विदेशों से फंडिंग आ रही है इस चीज़ को बांटने के लिए। एक व्यक्ति चार भी ले सकता है, कितनी ले लो, ले जाइए भैया आप। तो वो कहीं ना कहीं हम लोगों को गुमराह किया जा रहा है कि भाई आप ये लीजिए, उसको पढ़िए, पढ़ने के बाद कुछ समझिए और हमारे पास आ जाइए। तो सीधा सीधा है और ये हो भी रहा है। हम घटते जा रहे हैं दिन प्रतिदिन। हमारे भाई बंधु जो कि कुछ मजबूर हैं, परेशान हैं, लाचार हैं, अपने आप से वो उस तरफ चले जा रहे हैं। अब आप नागालैंड में जाकर देखिए, पूर्वोत्तर के जो राज्य वहाँ जाकर देखिए, गरीबी के कारण, भुखमरी के कारण लोग तुरंत उस चीज़ को अपना रहे हैं।
तो हर धर्म को अपना प्रचार प्रसार करने का तो अधिकार है ही ना हमारे संविधान।
नहीं, धर्म को प्रचार प्रसार का अधिकार है, मान लिया कि वो अपना कर रहे हैं, लेकिन कहने का मतलब ये है कि जरूर थोड़ी कि संविधान जो लिखा है वो पूरा का पूरा सही है। लिखने वाला मनुष्य है, समय के साथ कुछ न्यूनताएं कम ज़्यादा ये चलता रहता है, घर में भी चलता है। तो अब आप स्थिति देखिए, आप मीडिया के लोग हैं, आप जब तक सही बात को प्रचारित नहीं करेंगे तो बात बनेगी कैसे?
गलत है एकदम, नहीं होना चाहिए। भाई भारत एक लोकतांत्रिक देश है, सब अपनी बात कहने का हक है, ठीक है। आप भी अपना प्रचार कर रहे हैं, ये भी अपना प्रचार कर रहे हैं, जो जो सोचता है वो प्रचार कर रहा है, इसमें क्या दिक्कत है?
जिस गिडियंस इंटरनेशनल के स्टॉल पर कल हमला हुआ था, उन लोगों ने इस पर कोई भी हमसे बात करने से भी मना कर दिया और एफआईआर करने से भी मना कर दिया था और इसकी दोनों की वजह यही है कि वो इस मामले को एस्केलेट नहीं करना चाहते हैं। उन्होंने बताया है कि एनबीटी ने इसमें मामले में हस्तक्षेप किया था और मामला जो है सेटल हो गया था। हमने यहाँ पर जो और धर्मों के प्रचार प्रसार के लिए स्टॉल्स लगाए गए हैं उनसे भी बात करने की कोशिश की, जिनका रवैया हमको ईसाई धर्म के ख़िलाफ़ काफ़ी आक्रामक नज़र आया। यहाँ पर बुक फेयर में धार्मिक प्रचार प्रसार करना कितना सही है, ईसाई धर्म के स्टॉल पर जो हमला हुआ वो कितना सही है, इसका निर्णय आप स्वयं कर सकते हैं। न्यूज़ क्लिक में बने रहिए, देखने के लिए शुक्रिया।